Hello everyone, welcome back to our channel. आज की इस वीडियो अपने पास है tata Curvv ev, जो कि अभी थोड़े दिन पहले ही लॉन्च हुई थी। ये कार ईवी के अंदर में आती है। ये कार सबसे ज़्यादा स्पेशल इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आपको एक कूपे डिज़ाइन मिल जाता है इसके अंदर में, जो कि इसको सेगमेंट से बेहतर बनाता है। उसी के साथ ही साथ आज के इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं कि tata Curvv ev के अंदर में कितने वेरिएंट आपको देखने को मिल जाते हैं, उसी के साथ ही साथ क्या कुछ Features ये कार ऑफर करती है, क्योंकि समय आज के समय को देखते हुए जो ईवी की रिक्वायरमेंट है दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। तो क्या यहाँ पर आपको range मिल जाती है, उसी के साथ में क्या कुछ पावर वगैरह आपको मिलता है इस कार के अंदर में, और कितने आपको यहाँ पर वेरिएंट मिलेंगे, कितने कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे, क्या प्राइसिंग रहने वाली है, सब कुछ आज हम लोग कवर करेंगे tata Curvv ev से रिलेटेड। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहें और आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं स्पेशली thanks कहना चाहूँगा स्टैंडर्ड टाटा को। अगर आपको टाटा की लाइन में किसी भी कार को देखना है या फिर आपको परचेज करना है तो आप विजिट कर सकते हैं स्टैंडर्ड टाटा, जिसका पूरा एड्रेस आपको हमारे डिस्प्ले पर मेंशन हो रहा होगा। आप यहां से आके टाटा की लाइन में किसी भी कार को परचेज वगैरह कर सकते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कार के अंदर आपको कितने वेरिएंट मिल जाते हैं। तो इस कार का जो बेस वेरिएंट है वो आता है क्रिएटिव, उसके ऊपर आपको मिलता है अकम्पलाइज्ड, फिर आपको मिलता है अकम्पलाइज्ड प्लस एस, फिर आपको एम्पावर्ड प्लस देखने को मिलता है, और जो अपने पास वेरिएंट है टॉप मोस्ट वेरिएंट वो आपको empowered plus a देखने को मिल जाता है। और इस कार के अंदर में आपको दो बैटरी पैक देखने को मिल जाते हैं, एक 55 किलोवाट आवर का, दूसरा आपको 45 किलोवाट आवर का देखने को मिलता है। तो आज अपने पास जो ये वाला वेरिएंट है इसमें आपको 55 किलोवाट आवर की बैटरी देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले अगर आप देखो तो ये वाला जो कलर अपने पास है ये है इसका virtual sunrise colour, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ये कार कहीं ना कहीं बिल्कुल फ्यूचरिस्टिक सी डिज़ाइन निकाल के देती है, तो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। टोटल यहाँ पर आपको इसमें पांच कलर देखने को मिल जाते हैं। प्राइसिंग स्टार्ट हो जाती है tata Curvv ev के बेस वेरिएंट की 17.49 लाख एक्स शोरूम प्राइस से स्टार्ट हो जाता है tata Curvv ev का बेस वेरिएंट, और टॉप वेरिएंट जाता है इसका 21.99 lakh rupees ex showroom price मिलता है इस कार का टॉप मोस्ट वेरिएंट का प्राइस। तो सबसे पहले इसके हेडलैम्प सेक्शन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा फ्यूचरिस्टिक सा डिज़ाइन मिल जाता है। यहाँ पर आपको कनेक्टेड डीआरएल मिल जाएगी। फ्रंट में ही यहाँ पर आपको टाटा के लोगों के ऊपर में चार्जर देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आपको कॉर्नरिंग फंक्शन के साथ में fog lamp, LED projector, headlamp, बाकी यहाँ पर अगर आप देखो तो ग्रिल वगैरह जो डिजाइनिंग है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम इस कार की आपको मिलने वाली है। बाकी टर्न सिग्नल्स जो यहाँ पर आपको मिलेंगे वो आपको सीक्वेंशियल बेस देखने को मिल जाते हैं। बाकी फ्रंट से आप देखो तो कुछ ये प्रॉपर डिज़ाइन निकल के आती है कार की, देखने में काफ़ी ज़्यादा यूनिक और फ्यूचरिस्टिक सी लगती है। फ्रंट में यहाँ पर आपको पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। बाकी स्किड प्लेट आपको सिल्वर के फिनिश में मिल जाती है और टाटा की वही अपना यहाँ पर आपको सेंटर में लोगो वगैरह भी मिल जाता है। इस वेरिएंट के अंदर में आपको एडास भी मिल जाता है, 360 डिग्री कैमरा मिलता है, तो फ्रंट में यहाँ पर आपको कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ आपको इसके फ्रंट में देखने को मिल जाता है। तो बाकी अगर आप देखो तो यहाँ पर जो लेवल टू एडास यहाँ पर मिल रहा है उसका यहाँ पर आप देख सकते हो रेन सेंसिंग वाइपर्स आपको मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल यहाँ पर ओआरवीएम्स मिल जाते हैं, इनके ऊपर भी आपको यहाँ पर कैमरा देखने को मिल जाता है। बाकी टर्न सिग्नल इन्हीं के ऊपर में आपको मिलते हैं, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के अंदर में आपको मिलेंगे।
बाकी सबसे अच्छी बात इसका ये लगता है कि यहाँ पर आपको फ्लश डोर हैंडल्स मिलते हैं, जो कि मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील होते हैं। यहाँ पर आपको लाइट भी मिल जाती है, जो कि आपको नाइट टाइम्स पर मतलब काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है देखने के लिए। बाकी इस तरफ अगर आप नीचे की तरफ देखो तो यहाँ पर जो आपको क्लैडिंग मिलती है, ग्लॉसी मिलती है, जो कि मतलब प्रीमियम लगती है। यहाँ पर आपको डॉट ई वी की बैजिंग मिल जाएगी, क्रोम और ग्लॉसी का ट्रीटमेंट मिल जाता है। व्हील आर्चेस अगर आप देखो तो स्क्वायर बेस्ड आपको मिलेंगे। बाकी जो इसके व्हील्स है ना, काफ़ी ज़्यादा मतलब एक जो आप कह सकते हो फ्यूचरिस्टिक से डिज़ाइन के मिलते हैं। ईवी होने के कारण और ज़्यादा मतलब ये अच्छे लग रहे हैं। इनकी प्रोफाइल आपको मिलती है two hundred fifteen fifty five R eighteen की। अठारह इंचेस के यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके के एलॉय व्हील मिल जाते हैं। सेंटर में आपको टाटा का लोगो मिल जाएगा और इनकी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा यूनिक और फ्यूचरिस्टिक सी आपको मिलती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको 186 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है इस कार के अंदर में। और यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको कर्व देखने को लिखा मिल जाता है सनशेड के ऊपर में। और इस तरफ से अगर आप देखो टेल सेक्शन जो इस कार का है ना, वही इस मतलब सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव पार्ट है, कूपे डिज़ाइन। तो यहाँ पर आपको कोई भी वाइपर वगैरह नहीं मिलता है, डिफॉगर आपको मिल जाता है। बाकी अगर आप देखो तो कुछ ऐसा आपको मिल जाता है। यहाँ पर कर्व डॉट ई वी लिखा हुआ मिलेगा थ्री डी के अंदर में ब्लैक कलर में, और रिवर्स पार्किंग कैमरा, टाटा का लोगो। बाकी यहाँ पर आपको कनेक्टेड टेल लैम्प भी देखने को मिल जाते हैं। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश भी आपको मिलेगी। बाकी यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, स्किड प्लेट आपको मिल जाती है। बाकी यहाँ पर आप देखो तो रिफ्लेक्टर वगैरह भी मिल जाता है। यहाँ पर गेस्चर वाले फीचर भी आपको मिल जाते हैं टेल गेट ओपन करने के लिए, वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा। बाकी आपको शार्क फिन एंटेना मिल जाता है, जिसमें आपको नेविगेशन वाला सिस्टम भी मिलेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो अंदर चलने से पहले मैं आपको इसकी की दिखा दूँ। जो इसकी की है काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लगती है। यहाँ पर आपको बैक में ईवी लिखा हुआ मिल जाता है, ब्लैक एंड सिल्वर फिनिश आपको मिलेगी। इसमें आपको लॉक और अनलॉक का फीचर मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आपको इसके हेडलैम्प ऑन करने का ऑप्शन है। उसी के साथ साथ टेल गेट भी यहाँ से आप ओपन कर सकते हो इसकी की से ही। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको कुछ ऐसी डीआरएल कनेक्टेड मिल जाती है फ्रंट के अंदर में, और जो फॉग लैम्प है वो भी आपको कुछ ऐसे मिल जाते हैं, कॉर्नरिंग फंक्शन के साथ में आते हैं ये। अब रियर से मैं अगर आपको दिखा दूँ तो जो टेल लैंप है इसका वो भी आपको कनेक्टेड मिल जाता है। तो आप ये देखो जो रियर से लुक निकलती है ना इस कार की कूपे डिज़ाइन, वो आपको यहाँ पर काफ़ी शानदार मिल जाता है। इसीलिए कूपे कार्स मतलब आप देख सकते हो कुछ ऐसी डिज़ाइन की मिलती हैं और जो डिज़ाइन है काफ़ी ज़्यादा यूनिक और अट्रैक्टिव सा आपको मिल जाता है। तो अब चलते हैं इसके इंटीरियर, फिर मैं आपको इंटीरियर दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको जो फ्लश डोर हैंडल मिलते हैं, यहाँ पर कुछ ऐसी आपको लाइट मिल जाती है। बाकी रिक्वेस्ट सेंसर आपको देखने को मिल जाता है, कीलेस एंट्री यहाँ पर आपको मिलेगी, जो कि देख सकते हैं आप। ओपन करते हैं डोर को तो डोर कुछ ऐसा आपको मिल जाएगा। सीट अगर आप देखो तो ये आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिल जाती हैं। लेदराइट्स यहाँ पर आपको सीट देखने को मिल जाती हैं, वेंटिलेटर देखने को मिलेंगी, जो कि मतलब काफ़ी सही है। Features काफ़ी ज़्यादा मिल जाएंगे आपको इस कार के अंदर में। बाकी इंटीरियर आप चेक करो, काफ़ी शानदार है। अब ऑन करते हैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर सबसे पहले। तो यहाँ पर आपको फुल डिजिटल देखने को मिल जाता है क्लस्टर एंड इंफोटेनमेंट सिस्टम। तो कुछ जब आप ऑन करोगे तो कुछ ऐसे ओपनिंग होती है। सेंटर में आपको स्टीयरिंग व्हील के ऊपर में टाटा का लोगो आ जाता है, जो कि देखने में मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। उसी के साथ साथ जो क्लस्टर है वो आपको मिल जाता है 10.25 इंचेस का। यहाँ पर आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं, जो आपको इंफोटेनमेंट और इसके क्लस्टर के देखने को मिल जाते हैं। क्रूज कंट्रोल आपको मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर आप देखो तो कुछ ऐसा फ्लैट बॉटम वाला स्टीयरिंग मिल जाता है, जो कि आपको व्हाइट और ब्लैक के फिनिश में मिलता है। वार्मिंग कंट्रोल्स आप देख सकते हो और इतना बड़ा यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट मिल जाता है। बाकी डुअल टोन फिनिश में इंटीरियर है। ये जो मतलब डिजाइनिंग है इंटीरियर की काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील होती है।
और इंफोटेनमेंट आप देख सकते हो यहाँ पर आपको 12.3 इंचेस का मिलता है। क्लस्टर आपको 10.25 इंचेस का मिलता है। इसमें काफ़ी सारे आपको मतलब जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाते हैं। यहाँ से आप एडजस्ट कर पाओगे, जैसा कि अगर आप देखो तो यहाँ पर रीडिंग वगैरह आप देख सकते हैं, रेंज देख सकते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको तीन मोड भी देखने को मिल जाते हैं, वो भी आप देख सकते हो। तो ये सब आपको मिल जाता है। तो कुछ ऐसा आपको मिलता है यहाँ पर क्लस्टर, जो कि आप देखो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा मिलेगा। बाकी यहाँ पर आपको पेडल शिफ्टर भी देखने को मिल जाते हैं। इंफोटेनमेंट अगर आप इसका चेक करो तो यहाँ पर आपको 12.3 इंचेस का देखने को मिल जाता है। इसमें आपको wireless Apple CarPlay Android Auto देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको आर के डॉट ई वी भी देखने को मिलेगा। इसके अंदर में 360 डिग्री कैमरा भी यहाँ पर आप देख सकते हो, काफ़ी स्मूथ है और देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम भी ये फील होता है। इसमें आपको नाइन स्पीकर का सेटअप देखने को मिल जाता है जेबीएल के सिनेमैटिक साउंड सिस्टम का। बाकी यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक जो मतलब यहाँ पर गियर लीवर आप देख सकते हो कुछ ऐसा है। और इस तरफ आपको इसके एसी के वेंट्स मिल जाते हैं जो कि टचेबल है। यहाँ से आप इसका मतलब जो इसका चार्जिंग वाला पोर्ट है वो ओपन कर सकते हो और टेल गेट भी ओपन कर सकते हैं। बाकी कैमरा आप देखो तो कुछ ऐसा कैमरा आपको मिलता है जिनकी क्वालिटी काफ़ी सही है। थ्री सिक्सटी डिग्री जो कैमरा है ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आपको मिलेगा, काफ़ी अच्छे से विजिबल है, काफ़ी मतलब सही आपको मिल जाता है। बड़ी डिस्प्ले के होने के कारण और भी अच्छे तरीके से आप इसमें देख पाओगे। तो ये चीज़ आपको मिल जाती है, काफ़ी सही लगता है देखने में ये चीज़। बाकी आप इसके मिरर के भी देख सकते हो साइड में कुछ ऐसा आपको मिल जाता है कैमरा। तो ये कुछ आपको यहाँ पर कैमरा क्वालिटी इसकी देखने को मिल जाती है, आप देख सकते हैं। बाकी एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पर क्या है जो आपको मैं बता रहा हूँ, J B L cinematic sound system मिलता है, काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके मतलब एयर प्यूरीफायर वाला सिस्टम जो मिलता है वो मिल जाएगा। और वायरलेस चार्जर भी आपको मिलता है इस तरफ। बाकी आर्मरेस्ट आप देख सकते हो इसके अंदर में काफ़ी स्पेस भी मिल जाएगा आपको। और ग्लव बॉक्स यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, कूलिंग ग्लव बॉक्स है और काफ़ी बड़ा है, मतलब अच्छा खासा आप सामान अपना कैरी कर सकते हो कुछ भी यहाँ पर। तो काफ़ी सही स्पेस के साथ में आपको यहाँ पर ग्लव बॉक्स मिल जाता है। और यहाँ पर जो आपको टिकट होल्डर है कुछ ऐसा मिलेगा। इस तरफ आपको सनरूफ भी मिल जाती है पैनोरामिक, तो ये आपको देखने को मिलेगी। तो ओपन करते हैं सनरूफ में आपको दिखा दूँ अगर तो मतलब काफ़ी बड़ी सनरूफ यहाँ पर पैनोरामिक आपको मिल जाती है, जिसका स्पेस भी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छे तरीके से ओपन होती है। अभी ओपन हो रही है, आप देख सकते हो। और यहीं से ये क्लोज भी हो जाती है, तो मतलब आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको वही अपना एसओएस वाले ऑप्शंस मिल जाते हैं और जो मतलब सेफ्टी वाले Features है वो भी आपको मिलेंगे इस कार के अंदर में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। बाकी रीडिंग लैम्प्स आपको देखने को मिल जाती हैं जो कि आप देख ही सकते हो यहाँ पर। और इस तरफ अगर आप देखो तो कुछ ऐसा आपको इंटीरियर ओवरऑल देखने को इस कार का मिल जाता है। काफ़ी अच्छा लगता है देखने में ईवी के हिसाब से। और अब चलते हैं इसके रियर में। यहाँ पर आप देखो तो ये जो लाइट मैं कह रहा था ये जलती है तो नाइट टाइम्स पर काफ़ी ज़्यादा विजिबिलिटी यहाँ पर रहती है। तो यहाँ से अगर आप इसका कैबिन चेक करो तो कुछ ऐसा आपको कैबिन मिल जाता है। अब अंदर चलते हैं सबसे पहले कैबिन के, तो यहाँ पर क्या है कि ये कूपे डिज़ाइन है। तो ऐसा होता है कि हेडरूम आपको थोड़ा सा, आपको अगर ज़्यादा आपकी हाइट है, अगर आपकी हाइट 6.12 फीट के अबव है तो हो सकता है कि आपको थोड़ा सा हेडरूम में दिक्कत हो। बाकी इंटीरियर आप चेक कर सकते हो कुछ ऐसा मिलेगा। रियर एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर आपको टाइप सी चार्जर भी मिल जाएगा। बाकी आप हेडरूम देख सकते हो कुछ ऐसा है। हेडरेस्ट आपको मिल जाते हैं रियर में और रियर से आप देख ही सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको एक आर्मरेस्ट भी देखने को मिल जाता है जिसमें आपको कप होल्डर्स भी मिल जाते हैं। तो मतलब काफ़ी सही है। रियर से भी कैबिन की जो मतलब प्रीमियमनेस है काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है।
और तीन लोग वैसे कि दो एडल्ट एंड एक चाइल्ड बैठ जाएगा आराम से। और बात जैसा मैंने आपको बताया कि अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो थोड़ा बहुत आपको हो सकता है दिक्कत हो, क्योंकि कूपे डिज़ाइन है। बाकी यहाँ पर आपको रीडिंग लैम्प्स भी देखने को मिल जाती है एलईडी बेस के अंदर में। आप चलते हैं बाहर से, फिर इसका आपको मैं बूट दिखता दिखाता हूँ कि इसमें आपको जेस्चर फीचर जो मिलता है वो कैसे वर्क करता है और बूट आप कैसे ओपन कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग इसको की से ओपन कर सकते हैं। अगर आप की इसकी होल्ड करोगे प्रेस करके तो इसका जो टेल गेट है ओपन हो जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी हाइट पर जाता है। और आप यहीं से इसको मतलब वन टच भी सिस्टम यहाँ पर आपको मिल जाता है टेल गेट के ऊपर में ही, वहाँ से आप क्लोज कर सकते हो। लेकिन आप की को ही प्रेस कर कर क्लोज भी कर सकते हो इसका टेल गेट। तो ये फीचर मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है इस कार के ऊपर में। और अगर आप गेस्चर वाला जो फीचर है, यानी कि आप इसके नीचे अगर पैर आप फ्लो करोगे, जैसे ही अपना आप पैर फ्लो करते हो तब ये मतलब इंडिकेट करता है जैसे ही, तो आपका टेल गेट यहाँ से भी ओपन हो जाता है। तो है ना, मतलब एक काफ़ी अच्छा फीचर है, काफ़ी मतलब बड़ी बड़ी कारों में मिलता है, वैसा फीचर यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसके अंदर भी। तो कुछ इस साइड पर जाता है। अब मैं आपको इसका बूट स्पेस अगर दिखाऊं तो यहाँ पर आपको 500 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है, 500 लीटर का। तो मतलब जो यहाँ पर आपको बूट स्पेस है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है इस कार के अंदर में। पार्शियल ट्रे आपको मिल जाती है। जैसा कि इसकी कंपटीटर अभी मतलब सीट्रोन बसाल्ट आई है, वहाँ पर भी आपको इतना बड़ा बूट स्पेस नहीं मिलता है, लेकिन वो मतलब प्राइस के हिसाब से काफ़ी कम है और वो इलेक्ट्रिक में आपको नहीं मिलती है। तो बाकी आप देख सकते हो कुछ ऐसा बूट स्पेस है, आपका जो लगेज है काफ़ी ज़्यादा कैरी हो पाएगा। उसी के साथ साथ यहीं से आप गेस्चर कर कर अपना टेल गेट क्लोज भी कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं बैटरी पैक को लेकर कि यहाँ पर आपको जो मैं बता रहा था दो बैटरी पैक मिल जाते हैं, उनमें क्या आपको डिफरेंस मिलता है। तो पहला आपको 55 किलोवाट आवर की जो बैटरी मिलती है उसमें आपको 123 किलोवाट की मोटर मिल जाती है, परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस मोटर आपको मिलेगी जो कि 165 bhp और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क लीज करता है। और दूसरा जो यहाँ पर आपको बैटरी पावर मिल जाता है 45 किलोवाट आवर का, उसमें आपको 110 किलोवाट की मोटर देखने को मिलती है जो कि 148 bhp का पावर लीज करता है 250 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ में। बाकी जो रेंज है, जो आपका ये वाला वेरिएंट है 55 किलोवाट आवर बैटरी का, इसका आपको रेंज मिलती है 585 किलोमीटर्स की। और जो 45 किलोवाट आवर बैटरी वाला पैक है उसमें आपको 502 किलोमीटर्स की रेंज मिलती है। तो ये आपको डिफरेंस मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको 55 किलोवाट आवर की बैटरी को चार्ज करना है अगर, तो अगर आप फास्ट चार्जर से यानी कि 70 किलोवाट के चार्जर से अगर आप इसको चार्ज करते हो तो आपको 40 मिनट का समय लगेगा 10 से 80% चार्ज होने में। और अगर आप 7.2 किलोवाट आवर के इसके एसी फास्ट चार्जर से इसको चार्ज करोगे तो आपको लगभग 7 से 8 घंटे लगेंगे 10 से 80% होने में। ये कुछ आपको इसमें चार्जिंग का मतलब देखने को मिल जाता है। और बात करते हैं मतलब यहाँ पर आपको सेफ्टी फीचर से रिलेटेड, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है E B D, E C S, child safety locks आपको मिल जाएंगे, सेंट्रल लॉकिंग मिल जाता है, ए बी एस मिल जाता है, 6 एयरबैग्स मिल जाते हैं, एकॉस्टिक व्हीकल यहाँ पर आपको अलर्ट सिस्टम मिल जाता है। उसी के साथ साथ seat belt warning, door hazard warning जैसे सारे features यहाँ पर आपको सेफ्टी से रिलेटेड इस कार के अंदर में मिल जाते हैं। बाकी डायमेंशन से रिलेटेड बात करी जाए तो यहाँ पर आपको इसकी डायमेंशन मिल जाती है Four thousand three hundred ten M M की लेंथ मिलती है, one thousand eight hundred ten M M की आपको वेट मिल जाती है, one thousand six hundred thirty seven M M की आपको हाइट मिल जाती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको two thousand five hundred sixty M M का काफ़ी शानदार सा व्हील बेस भी देखने को इस कार के अंदर में मिल जाता है। तो मतलब काफ़ी सही है ये कार, मतलब काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको डायमेंशन वगैरह मिल जाएंगी। उसी के साथ साथ कुछ ये आपको मिल जाता है। तो अगर आपका कोई डाउट रह गया हो इस कार से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। उसी के साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।